Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको सिक्स मंथ बेबी के लिए बहुत ही प्यारी सी ड्रेस बनाना सिखा रहे हैं। ये देखिए, यहाँ से नेक में भी हमने इसकी फ्रिल लगा दिया है और नीचे की साइड भी फ्रिल लगा दिया है। ये हमने सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर कपड़े में बनाकर तैयार की है। इस तरह की काफ़ी ड्रेसेस आप बचे हुए कपड़े में से भी बेबी के लिए बना सकते हैं। आइए वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने दो पीस ले लिए हैं जिसकी चौड़ाई फोर्टीन इंच है और लंबाई इसकी ट्वेल्व इंच है। इसको हम डबल कर लेते हैं। फोर फोल्ड इसकी हो गई है, फोर पीस हो गए हैं। शोल्डर इसका हमें फोर इंच रखना है और आर्म होल फाइव इंच रखना है। इसको यहाँ से चौड़ाई हमें इसकी चेस्ट पर से फाइव पॉइंट फाइव इंच रखनी है। इसको ऐसे करते हुए नीचे की साइड हम मिला लेते हैं। यहाँ से हमने नीचे से एक इंच छोड़ दिया है। आर्म होल में गोलाई कर लेते हैं। नेक हमें इसका चौड़ाई में टू इंच रखना है और लंबाई में टू पॉइंट फाइव इंच रखना है। इसको ऐसे करते हुए गोलाई कर देनी है। ये देखिए, एक इंच की यहाँ से हमें गोलाई कर देनी है इस तरीके से करते हुए। अब हम इसकी cutting कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ये ड्रेस बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है और आप इजीली इसको घर पर बना सकते हैं। इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये देखिए, दोनों पीस इस तरीके से कट कर हमारे तैयार हो गए हैं। एक पीस को हम अलग कर देते हैं और एक पीस को बीच से हम टू इंच का कट कर देते हैं ताकि बेबी को पहनाने में इसको परेशानी ना हो। ये हमने एक पट्टी ली है जिसकी लंबाई थ्री इंच है और चौड़ाई टू इंच है। इसको हमें बीच से कट कर देना है और यहाँ पर करके लगा देना है। ये नेक की फ्रिल के लिए हमने पट्टी ली है जिसकी चौड़ाई टू इंच है और लंबाई इसकी फोर्टी इंच है। ये नीचे की साइड लगाने के लिए हमने दो फ्रिल ले लिए हैं जिसकी लंबाई थ्री इंच है और चौड़ाई इसकी ट्वेंटी सिक्स इंच है। ये हमने रेब की पाइपिंग ली है नेक में और आर्म होल में लगाने के लिए। इसकी चौड़ाई वन इंच है। ये दो पीस हमने शॉर्ट के लिए ले लिए हैं जिसकी लंबाई अलेवन इंच है और चौड़ाई इसकी सिक्सटीन इंच है। अब हम इसको यहाँ से ऐसे करते हुए डबल कर लेते हैं। फोर पीस इसके हो गए हैं।
इसकी आसन की चौड़ाई हमें टू इंच रखनी है और लंबाई में ये हमें नाइन इंच रखना है। ऐसे करते हुए हम इस पर सीधा निशान लगा लेते हैं। यहाँ से हमें इसको चकोर कर देना है इस तरीके से। अब इसमें हमें हल्की सी गोलाई कर देनी है। यहाँ से आधा इंच हम इस तरीके से निशान लगा लेते हैं। अब इसको कटिंग कर देते हैं। ये शॉर्ट हमारी कट कर तैयार हो गई है। यहाँ से हमें वन इंच लास्टिक के लिए निशान लगा लेना है और इसको बिल्कुल बराबर मिला लेना है। दूसरी साइड से भी हमें ऐसे ही करते हुए इस पर निशान लगा लेना है। ये नीचे की शॉर्ट की हमारी मोहरी है। एक इंच का हमें यहाँ पर निशान लगा देना है और इसको ऐसे गोलाई में कट कर देना है। ये देखिए, इस तरीके से हमारी इसकी शेप आ गई है। अब दोनों आसन हम अपने मिला लेते हैं और आसन पर हमें सिलाई लगा देनी है। फ्रेंड्स, आसन पर हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए। अब एक सिलाई हम इसके ऊपर और लगा लेते हैं। ये देखिए, दो सिलाई हमने यहाँ पर लगा ली है। अब आसन के दूसरी साइड भी हमें इसी तरीके से सिलाई लगाकर तैयार कर लेना है। ये हमने दोनों तरफ सिलाई लगा दी है। अब नीचे की मोहरी को हम मोड़ लेते हैं। फ्रेंड्स, इसमें हमें लास्टिक डालनी है तो हमें इसको आधा इंच मोड़ना है। इसी तरीके से हमें दूसरी मोहरी को भी फोल्ड कर लेना है। इस साइड की मोहरी भी हम ऐसे ही फोल्ड कर लेते हैं। ये देखिए, ये हमने दो लास्टिक ली है जिसकी चौड़ाई इस तरीके से टेन इंच है। हम लास्टिक को पिन में पिरो लेते हैं। दोनों साइड से हमने अपना मोहरी फोल्ड करके तैयार कर ली है और इस साइड को लास्टिक को पिरोते हुए हमें दूसरी साइड को निकाल लेनी है। ये देखिए, हमारी लास्टिक डल चुकी है। अब हमें लास्टिक को कपड़े के साथ यहाँ पर अंदर की साइड कर ली है हमने, इस पर सिलाई लगा देते हैं। दूसरी साइड से भी हमें लास्टिक को इस तरीके से खींचते हुए इसके ऊपर भी हमें सिलाई लगा देनी है। दो तीन सिलाई हम यहाँ पर लगा देते हैं ताकि अच्छी तरीके से पक्का हो जाए। ये देखिए, हमारी नीचे की मोहरी में लास्टिक डलकर तैयार हो गई है। दूसरी मोहरी में भी हम ऐसे ही लास्टिक को डाल लेते हैं। दोनों मोहरी में हमने लास्टिक डाल ली है। अब हम नीचे के आसन पर सिलाई लगा देते हैं।
इस तरीके से हमें यहाँ पर भी डबल सिलाई लगानी है। ये देखिए, ये हमारी शॉर्ट की मोहरी में भी लास्टिक डल गई है और आसन पर सिलाई हो गई है। अब यहाँ से हमने ऊपर की साइड से लास्टिक के लिए मार्क लगाया है। इसको ऐसे फोल्ड करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा लेते हैं। चारों तरफ से हमें नेफे को ऐसे ही मोड़ लेना है और एक साइड से लास्टिक जाने के लिए हमें टू इंच इसको खोल देना है, जिसके अंदर को हम लास्टिक को पिरो सकें। ये देखिए, यहाँ से हमने खोल दिया है इसको। अब ये हमने लास्टिक ली है। लास्टिक हमारी फिफ्टीन इंच की है। इसको भी हम ऐसे ही पिन में पिरो लेते हैं और इस खुले हुए हिस्से में को शॉर्ट के नेफे के अंदर डाल देते हैं। दूसरी साइड से खींचते रहते हैं। फ्रेंड्स, इस तरह की शॉर्ट बनाकर आप अपनी बेबी को घर पर पहना सकते हैं। ये बचे हुए कपड़े में से भी आप यह शॉर्ट बनाकर बेबी को पहना सकते हैं। लास्टिक को हमने एक दूसरे के ऊपर रख लिया है। इस पे दो से तीन हम सिलाई लगा देते हैं ताकि ये अंदर जाकर खुले नहीं। लास्टिक को खींचकर बराबर कर लेते हैं। अब इसके खुले हुए हिस्से पर हम सिलाई लगाते हैं। ये हमारी शॉर्ट बनकर तैयार हो गई है। ये फ्रिल है नीचे की साइड लगाने के लिए, इसको हम एक साइड से फोल्ड कर लेते हैं। ऐसे ही हमें दूसरा फ्रिल भी अपना फोल्ड कर लेना है एक साइड से, और दूसरी साइड में हमें इसमें चुन्नटें डालनी है। ये फ्रिल को एक साइड से हमने फोल्ड कर लिया है। अब हम इसको डबल करके रख लेते हैं और यहाँ से हमें वन इंच इसकी गोलाई कर देनी है। दूसरे फ्रिल को भी हमें सेम ऐसे ही तैयार कर लेना है। इसको भी डबल करते हुए एक इंच की फ्रिल में साइड से गोलाई कर देते हैं। अब हमें इसमें चुन्नटें डाल लेनी है। आप इसमें चुन्नटें किसी भी तरह की डाल सकती हैं, धागे की चुन्नटें भी डाल सकती हैं या बारीक बारीक सी चुन्नटें भी इसमें डाल सकती हैं। ये देखिए, हमने इसमें चुन्नटें डालकर तैयार कर लिया है। अब हमें टॉप के इस साइड में घेरे में इसको रखना है और इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है। दूसरा पीस भी हमें सेम अपना इसी तरीके से तैयार कर लेना है। ये हमारा फ्रिल लग चुका है। इसको नीचे की साइड को हम इस तरीके से कर लेते हैं और ये जो अंदर का फैब्रिक है ये टॉप के ऊपर की साइड को कर लेना है और इसके ऊपर एक सिलाई लगा देनी है। ये सिलाई लगाने के बाद ये अच्छी तरीके से सेट हो जाता है।
ये देखिए हमने सिलाई लगा ये हमने नेक की फ्रिल ली है, इसको भी एक साइड से हमें फोल्ड कर देना है और दूसरी साइड में इसके भी चुन्नटें डालकर फ्रिल को तैयार करना है। बारीक बारीक सा करते हुए हम नीचे की साइड से इसको फोल्ड कर देते हैं। अब हमें इसमें चुन्नट डाल लेनी है। इसमें भी आप किसी भी तरह की चुन्नटें डाल सकती हैं, लेकिन ध्यान रहे जिस तरह की नीचे चुन्नटें हमें डालनी है इसी तरह की चुन्नटें हमें इसके नेक में भी डालनी है। पूरे फ्रिल को हमें ऐसे ही चुन्नटें डालकर इसको तैयार कर लेना है। दोनों पीस हम अपने मिला लेते हैं और शोल्डर पर सिलाई लगा लेते हैं। फ्रेंच शोल्डर पर हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए, जिससे जब हम इसमें स्लीव्स या पाइपिंग लगाएं तो ये साइड से खुले नहीं। ये देखिए, ये पीछे की साइड से हमने इसको रखा है फ्रिल को, जहाँ से हमने कट किया हुआ है बैक साइड से, और इसको फ्रिल को चारों तरफ हमें इस तरीके से सेट करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है। ये हमने पूरे फ्रिल के ऊपर सिलाई लगा दी है। अब इसको बैक साइड से इस तरीके से सीधी सिलाई लगाकर तैयार कर लेते हैं। ये हमारा फ्रिल बच गया है थोड़ा सा, इसको हम कटिंग कर देते हैं। दोनों फ्रिल हमें नेक के बैक साइड से सेट कर देने हैं। ये बैक साइड की हमने पट्टी ली है, इसको इस तरीके से यहाँ पर रख देते हैं और इसको लगा लेते हैं। हल्का सा हमें यहाँ पर कट लगाना है, जिससे ये दूसरी साइड में आराम से पलट सके। अंदर की साइड को फोल्ड करते हुए हमें इस पट्टी पर सिलाई लगा देनी है। ये हमने बैक साइड की पट्टी लगा दी है। अब हमें पाइपिंग को लेना है। पाइपिंग को धीरे धीरे से खींचते हुए हमें इसके ऊपर लगानी है। फ्रेंड्स, पाइपिंग को हमें बिल्कुल अंदर की साइड से बराबर लगाना है, कहीं से भी कम या ज़्यादा नहीं खींचना है। अगर हम अंदर की साइड को बराबर सिलाई रखते हैं तो हमारी पाइपिंग की शेप बहुत ज़्यादा अच्छी आती है और इसमें फिनिशिंग भी बहुत आती है। ये देखिए, पाइपिंग हमने लगा ली है। अंदर की साइड का हम इसका एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर देते हैं। पाइपिंग को हमें ऐसे फोल्ड कर लेना है और इस साइड से भी उसके बाद एक बार और फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है। फ्रेंड्स, अगर आपको पाइपिंग पर सिलाई लगाने में परेशानी हो तो आप इस पर तुरपाई भी कर सकती हैं। अंदर की साइड को ऐसे फोल्ड करते हुए पाइपिंग के बिल्कुल बराबर बराबर हमें सिलाई लगानी है। हमारी सिलाई पाइपिंग पर नहीं आनी चाहिए।
आप देख सकते हैं कितनी प्यारी सी हमारी पाइपिंग बनकर तैयार हो रही है। ये हमारी पाइपिंग लग चुकी है। अब हमें आर्म होल में भी इसी तरीके से पाइपिंग को लगा देना है। यहाँ पे भी पाइपिंग को हमें हल्का हल्का सा खींचना है सब जगह से, बिल्कुल बराबर। ये पाइपिंग हमारी लग चुकी है। अब हमें इसको ऐसे फोल्ड कर लेना है, एक बार और फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है। पाइपिंग के बराबर बराबर हमारी सिलाई आनी चाहिए, पाइपिंग के ऊपर नहीं आनी चाहिए। फोल्ड करते हुए हमने ये सब सिलाई लगाकर तैयार कर ली है। दूसरे आर्म होल में भी हमने इसी तरीके से पाइपिंग लगा ली है। अब हम इसमें फिटिंग की सिलाई लगा देते हैं। नीचे की साइड से भी हम पक्का करते हुए ऐसे निकाल लेते हैं। इस साइड से भी हमने ऐसे ही सिलाई लगा दी है। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, कितनी प्यारी सी हमारी short pant और टॉप बनकर तैयार हो गया है। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।